नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल गांव की रसोई में। आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी हरे पुदीने की चटनी। आपने वैसे चटनी कई बार खाई होगी, लेकिन इस तरीके से एक बार बनाएंगे तो आपके मेहमान उंगली चाटते रह जाएंगे। देखिए कैसे चटपटी चटनी हम तैयार करते हैं। पुदीने की चटनी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने पाँच छः मिर्च लिया, उसके बाद लहसुन की कुछ छिली हुई कलियाँ ली है और ये मैंने हरा पुदीना लिया है और टेस्ट के अनुसार नमक लिया है और एक टमाटर लिया है। सबसे पहले मैंने पुदीने की पत्तियाँ तोड़ ली है। देखिए इसका जो कठोर भाग था वो मैंने निकाल दिया डंठल वाला, और पत्तियाँ तोड़कर अलग कर लिया है। ये मैंने डंठल को अलग कर दिया है। सबसे पहले हम पत्तियाँ तोड़ लेंगे इसकी। टमाटर और हरी मिर्च के मैंने बड़े बड़े पीस कर लिए हैं क्योंकि हमें ग्राइंड करना है, इसलिए बारीक नहीं काटा है। ये हमने आधा कप दही लिया है और ये पुदीने की पत्तियाँ हैं जो मैंने अलग कर ली थी। और ये मैंने सबसे पहले जार में लहसुन की कलियाँ डाल दिया है। अब मैंने टमाटर कटा हुआ डाल दिया है, हरी मिर्च डाल दी है, पुदीने की पत्तियाँ डाल दी है। अब हम दही डाल देते हैं इसके अंदर, जो आधा कप हमने दही लिया था और दही मैंने डाल दिया है और टेस्ट के अनुसार नमक डाल देते हैं। देखिए मैंने नमक डाल दिया टेस्ट के अनुसार। सभी चीज़ें हमने इसके अंदर डाल दिया है। अब हम जार को बंद कर देते हैं और मिक्सी के ऊपर इसे ग्राइंड कर लेते हैं। देखिए हमने मिक्सी के ऊपर जग को रख दिया है और अब हम ग्राइंड कर लेते हैं। ये हमने ग्राइंड कर लिया है। देखिए हमने सभी चीज़ों का पेस्ट बना लिया है और एकदम ग्रीन ग्रीन ये बनकर तैयार हो गया है। और पुदीने की बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। ये हमने कटा हुआ एक नींबू लिया है और अब हम इसका रस इसके अंदर डाल देते हैं। देखिए चटनी के अंदर हमने ये रस डाल दिया है नींबू का और अब इसे दोबारा से ग्राइंड कर लेते हैं मिक्स, ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए। देखिए अब हमने मिक्सी पे जग को रख दिया है और दोबारा ग्राइंड कर लेते हैं। देखिए हमने ग्राइंड कर लिया है। हमने चटनी को अलग कटोरी में निकाल लिया। देखिए बहुत ही अच्छी खुशबू पुदीने की आ रही है और एकदम टेस्टी और लाजवाब चटनी बनकर तैयार हो गई है। अब हम ऐसी रोटी के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।